जय हिंद दोस्तों, मैं रवि मोहन शर्मा आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल PSC मंत्रा पर। दोस्तों, आज हम लोग करंट अफेयर्स 2019 में माह अक्टूबर का करंट अफेयर्स देख लेते हैं। अब अक्टूबर माह के करंट अफेयर्स को हम लोग शुरुआत करते हैं तो इसके पहले पॉइंट की तरफ आते हैं। Air marshal H S Arora ने वायुसेना के उप प्रमुख का पदभार ग्रहण कर लिया है। उन्होंने राकेश कुमार सिंह भदौरिया का स्थान लिया। Vice chief of the air staff भारतीय वायुसेना में दूसरा सबसे ऊंचा पद होता है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। एक अक्टूबर 2019 को संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की स्थापना के तिरानवे वर्ष पूरे हो गए। कितने वर्ष पूरे हो गए? 93 वर्ष। अब इसके इतिहास के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 1 अक्टूबर 1926 को। इसके प्रथम अध्यक्ष थे रॉस बार्कर। इसके जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं दोस्तों वो हैं श्री अरविंद सक्सेना जी। अब ग्राफ के जरिए इसको देख लेते हैं। यूपीएससी की स्थापना आर्टिकल 315 संविधान के अनुच्छेद 315 के तहत हुई थी। इसकी नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। और दोस्तों इसके जो अध्यक्ष होते हैं उनका कार्यकाल होता है छः साल या पैंसठ साल उम्र होने तक। इसमें एक अध्यक्ष और दस सदस्य होते हैं। इस प्रकार इसका एक आयोग मिलकर बना होता है। दोस्तों अगले पॉइंट की तरफ चढ़ते हैं। 2 अक्टूबर 2019 को महात्मा गांधी की 150वीं जयंती मनाई गई। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। भारत के महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को हाल ही में सबसे प्रभावशाली स्वच्छता एम्बेसडर अवार्ड से सम्मानित किया गया। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 अक्टूबर को गुजरात के अहमदाबाद में साबरमती आश्रम में डेढ़ सौ रुपये का स्मारक सिक्का जारी किया। साथ ही मोदी जी ने भारत को खुले में शौच से मुक्त अर्थात ओडीएफ घोषित किया। भारत 2 अक्टूबर को खुले में शौच से मुक्त हो चुका है, ऐसी घोषणा की गई थी किसके द्वारा? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। इक्वाडोर ने हाल ही में ओपेक समूह की सदस्यता छोड़ने का फैसला लिया है। यह निर्णय 1 जनवरी 2020 से लागू हो जाएगा। भारत और मंगोलिया के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास शुरू हुआ, नोमेडिक एलिफेंट।
इसका आयोजन 5 से 18 अक्टूबर के बीच हिमाचल प्रदेश के बकलोह में किया जा रहा है। यह नोमेडिक एलिफेंट का चौदहवां संस्करण है। कौन सा संस्करण है दोस्तों? चौदहवां। अब आते हैं अगले पॉइंट की तरफ। हाल ही में देश के सात उच्च न्यायालयों में मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई। सात मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति देख लेते हैं यहाँ पर। जो उच्च न्यायालय के सात मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति इस प्रकार है। पहला है पंजाब और हरियाणा का उच्च न्यायालय का रविशंकर झा, जो कि पंजाब और हरियाणा का संयुक्त रूप से बनाया जाता है, इसीलिए इनके बनाए गए हैं रविशंकर झा को। दूसरे हैं राजस्थान उच्च न्यायालय के इंद्रजीत सिंह मोहंती। तीसरे आगे चलते हैं हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के बनाए गए हैं लिंगप्पा नारायण स्वामी। चौथे की तरफ बढ़ते हैं सिक्किम उच्च न्यायालय, इसके बनाए गए हैं अरूप के गोस्वामी। पांचवे के बनाए गए हैं गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अजय लांबा। छठवां जो बनाया गया है आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के बनाए गए हैं जे के महेश्वरी। सातवें केरल उच्च न्यायालय के बनाए गए हैं एस मणिकुमार। इस प्रकार दोस्तों अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अरुणाचल प्रदेश में चीन के साथ लगने वाली सीमा के निकट भारतीय वायुसेना द्वारा हिम विजय नामक युद्ध अभ्यास शुरू किया गया था। ये किस किस के बीच में हुआ है? अरुणाचल प्रदेश में चीन के साथ। ठीक है दोस्तों, भारत और चीन के साथ हुआ है ये हिम विजय। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। विश्व के नंबर एक खिलाड़ी सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने जापान ओपन का पुरुष एकल वर्ग का खिताब अपने नाम कर लिया है। फाइनल में इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के जॉन मिलमैन को पराजित किया। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। उनतालीसवें विश्व कवि सम्मेलन का आयोजन ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में किया गया। यह आयोजन कलिंगा औद्योगिक तकनीकी संस्थान में किया गया। इस सम्मेलन की थीम थी कविताओं के द्वारा सहानुभूति। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने यह स्पष्ट किया है कि 1 अप्रैल 2020 के बाद केवल B S six Bharat stage six मानक लागू होंगे। अभी तक कौन सा मानक चल रहा है दोस्तों? मानक फाइव चल रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कि जितनी भी गाड़ियां आ रही हैं बी एस फाइव की आ रही हैं। अब जो 2020 के बाद 1 अप्रैल के बाद आएंगी वो कौन सी आएंगी? बी एस सिक्स की। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट नियुक्त समिति ने वरिष्ठ भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी अनूप कुमार सिंह को नेशनल सिक्योरिटी गार्ड एनएसजी का महानिदेशक डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया है। किसे बनाया गया है? अनूप कुमार सिंह को। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय सेना तथा मालदीव नेशनल डिफेंस कोर्स के महाराष्ट्र के पुणे में 7 से 20 अक्टूबर तक 2019 के दौरान संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्वेरियम 2019 का आयोजन किया गया। कौन कौन सा किया गया था दोस्तों? एक्वेरियम 2019, ठीक है, ये किया गया है 7 से 20 अक्टूबर के बीच में। किस को, कौन कौन से दो देश के बीच में? भारतीय सेना और मालदीव नेशनल डिफेंस फोर्स, ठीक है। कहां पर किया गया? तो महाराष्ट्र के पुणे में। अब दोस्तों प्रश्न यहीं से बनता है, प्रश्न पूछा जाएगा एक्वेरियम संयुक्त अभ्यास का जो अभ्यास है वो कहां पर किया गया? तो, तो कहां पर किया गया था? महाराष्ट्र के पुणे में। अब पूछा जाएगा कि ये कौन सा संस्करण था? तो दसवां संस्करण था ये। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। गुट निरपेक्ष आंदोलन एन ए एम शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन अजरबैजान के बाकू में किया गया। यह सम्मेलन दो पच्चीस से 26 अक्टूबर 2019 को आयोजित किया गया। यह अठारहवां एन नाम सम्मेलन था। गुटनिरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन वर्ष 1961 में बेलग्रेड में आयोजित किया गया था, जिसमें जवाहरलाल नेहरू सहित देश विदेश के कई नेताओं ने भाग लिया था। अब इस समूह में कितने देश हैं? कुल 120 विकासशील देश हैं। अब दोस्तों 2019 में भारत की ओर से किसने प्रतिनिधित्व किया? तो वो किया था उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लद्दाख में कर्नल चेवांग रिनचेन सेतु का उद्घाटन किया। इस पुल का नाम कर्नल चेवांग रिनचेन के नाम पर रखा गया है। कर्नल रिनचेन लद्दाख से भारतीय सेना के अफसर थे। उन्हें उन्नीस सौ बावन में महावीर चक्र से सम्मानित किया गया था। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। जोको विदोदो, इनका नाम आपने सुना होगा पहले भी, ये हैं इंडोनेशिया के राष्ट्रपति। हाल ही में इंडोनेशिया में राष्ट्रपति के चुनाव संपन्न हुए, जिसमें जोको विदोदो को पुनः इंडोनेशिया का राष्ट्रपति चुन लिया गया है और इन्होंने इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में राष्ट्रपति पद की शपथ ले ली है। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। 21 अक्टूबर 2019 को आजाद हिंद फौज की स्थापना के 76 वर्ष, 76 वर्ष पूरे हुए। इस मौके पर लाल किले में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। आजाद हिंद फौज की स्थापना दोस्तों बता देता हूं मैं, 1942 में टोक्यो जापान में की गई थी। ठीक है, किसके द्वारा की गई थी? रास बिहारी बोस के द्वारा।
लेकिन अगले वर्ष 1943 में इस फौज की कमान सुभाष चंद्र बोस को सौंप दी गई थी। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको दो फैक्ट देखने को मिलेंगे कि 1942 में टोक्यो, जापान में स्थापना होती है आज़ाद हिंद फौज की, और वहीं 1943 में इस फौज की कमान किसके पास पहुँच जाती है? सुभाष चंद्र बोस के पास। ठीक है दोस्तों, इसके कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? 76 वर्ष। क्वेश्चन पूछा जा सकता है दोस्तों, हाल ही में 2019 में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना के कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? छहत्तरवीं, सेवेंटी सिक्स वर्षवीं वर्षगांठ मनाई गई है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। कैस सईद को ट्यूनेशिया का नया राष्ट्रपति चुना गया है। कैस सईद ने राष्ट्रपति के चुनावों में बहत्तर पॉइंट सात प्रतिशत वोट हासिल किए। उन्होंने चुनाव में अपने प्रतिद्वंदी नाबिल करोई को पराजित किया। दोस्तों, पूछा जा सकता है ट्यूनेशिया के राष्ट्रपति कौन हैं? कौन बने हैं दोस्तों? कैस सईद। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। मार्गरेट एटवुड और बर्नार्डिन एवारिस्तो को संयुक्त रूप से 2019 बुकर पुरस्कार दिया गया है। ये बर्नार्डिन एवारिस्तो का नाम आप लोगों ने पहले भी सुना होगा दोस्तों। अब इन्हें किस किस पुरस्कार से नवाजा गया है? ये पुरस्कार नवाजा गया है बुकर पुरस्कार से। आमतौर पर यह पुरस्कार संयुक्त रूप से नहीं दिया जाता, लेकिन इस बार ये मिथक तोड़ दिया गया है और नियमों को दरकिनार करते हुए यह पुरस्कार दो लोगों को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया है। अब इस पुरस्कार को दोस्तों जान लेते हैं। पहले हम लोग मैन बुकर पुरस्कार के नाम से भी जानते थे, आज भी इसी नाम से जाना जाता है। तो अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। भारत और जापान की वायुसेना के बीच हवाई युद्ध अभ्यास सिन्यू मैत्री का आयोजन 17 से 23 अक्टूबर 2019 के दौरान किया गया। कौन सा अभ्यास हुआ है दोस्तों? ये अभ्यास हुआ है भारत और जापान की वायुसेना के बीच। कौन सा है? सिन्यू मैत्री। कब हुआ था? 17 से 23 अक्टूबर के। कहां पर हुआ है? पश्चिम बंगाल के एयरफोर्स स्टेशन अर्जन सिंह में। तीन प्रश्न आपके यहां से बनते हैं। कौन कौन से, कौन कौन सी देशों के बीच हुआ है यह अभ्यास? भारत और जापान के। कौन सा अभ्यास हुआ है? सिन्यू मैत्री। आयोजन स्थल कौन सा है? Arjan Singh air force station, Paschim Bengal. ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं।
पूर्व भारतीय कप्तान सौरव गांगुली भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बन गए हैं। सौरव गांगुली भारतीय क्रिकेट के महानतम कप्तानों में से एक माने जाते हैं। इन्होंने अपने क्रिकेट करियर में 311 एक दिवसीय मैच खेले। इनमें इन्होंने ग्यारह रन बनाए हैं। अब बीसीसीआई की स्थापना के बारे में देख लेते हैं। बीसीसीआई की स्थापना होती है 1928 में और इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ पे है दोस्तों? मुंबई। अक्सर दोस्तों कई बार प्रश्न आते हैं मेरे पास कि बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों बीसीसीआई का मुख्यालय दिल्ली में नहीं है, बीसीसीआई का मुख्यालय है बॉम्बे में, ठीक है। और सौरभ गांगुली उनतालीसवें इसके अध्यक्ष बने हैं, थर्टी नाइनवे। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ लेते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने हाल ही में कहा है कि जम्मू और कश्मीर को आपस में जोड़ने वाली सुरंग चेनानी नासरी का नाम भारतीय जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा जाएगा। चेनानी नासरी का नाम बदलकर क्या रखा जा रहा है? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। ठीक है दोस्तों, श्यामा प्रसाद मुखर्जी वही हैं दोस्तों जो जम्मू कश्मीर में झंडा फहराते हुए शहीद हुए थे। ठीक है दोस्तों, आगे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय वायुसेना द्वारा रॉयल एयरफोर्स ओमान के साथ मिलकर द्विपक्षीय ईस्टर्न ब्रिज बी अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है। क्या नाम है दोस्तों? ब्रिज बी। ठीक है, ये किस किस के देश के बीच किया जा रहा है? भारतीय वायुसेना और ओमान के एयरफोर्स के साथ। ठीक है दोस्तों, यह अभ्यास 17 अक्टूबर को शुरू हुआ, इसका समापन 26 अक्टूबर को हो गया। ठीक है, इस अभ्यास का आयोजन ओमान के एयरफोर्स बेस मसीराह में किया जा रहा है। ये दोस्तों कहां पर आयोजित हो रहा है? ओमान में ही। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के पेयजल और स्वच्छता विभाग ने 10 वर्षीय ग्रामीण स्वच्छता रणनीति 2019 और 2029, मतलब 2019 से 2029 तक प्रारंभ की है। भारत सरकार का उद्देश्य 2 अक्टूबर 2019 को महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पर भारत को पूरी तरह से खुले में शौच से मुक्त करना है। दोस्तों अभी हाल ही में 15 तारीख को, 15 दिसंबर को यूपीपीसीएस का प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की गई थी। उसमें करंट अफेयर्स में यही प्रश्न पूछा गया था कि भारत सरकार ने के जल शक्ति मंत्रालय ने ग्रामीण स्वच्छता रणनीति कब से कब तक रखी है? तो कब से कब तक रखी है? 2019 से 2029 तक, 10 वर्षीय प्लान है दोस्तों ये। ठीक है, यहाँ पर अब देखो, इससे यहाँ पर ये प्रश्न मिला है यूपीपीसीएस में, ये प्रश्न यहाँ से पूछा गया है। कहाँ से पूछा? अक्टूबर से।
अगले पॉइंट की तरफ बढ़ लेते हैं दोस्तों। हिमाचल प्रदेश के प्रसिद्ध कुल्लू दशहरे का उद्घाटन 8 अक्टूबर को राज्य के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने किया। अब दोस्तों मेरे दिमाग में एक छोटा सा ये क्लिक आ रहा है कि ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और ये प्रश्न पूछा जा सकता है। कुल्लू दशहरा कहाँ का फेमस है? हिमाचल प्रदेश का। प्रश्न अगर पूछा जाता है तो कुल्लू दशहरा कहाँ का फेमस है? तो हिमाचल प्रदेश का। अंतर्राष्ट्रीय कुल्लू दशहरे का आयोजन कुल्लू में अक्टूबर माह में किया जाता है। इस मेले में देश विदेश से एक से डेढ़ लाख लोग आते हैं। अब इसकी शुरुआत कब हुई है? विजयादशमी के दिन होती है। यह मेला सात दिनों तक चलता है, जिसकी शुरुआत सत्रहवीं शताब्दी में हुई थी। क्यों की गई थी? यहाँ के स्थानीय राजा थे जगत सिंह। इन्होंने भगवान श्री रघुनाथ की प्रतिमा की स्थापना की थी और तभी से भगवान रघुनाथ को कुल्ली घाटी का देवता माना गया है। वहाँ के लोग, जो कुल्लू घाटी है, वहाँ के लोग भगवान रघुनाथ को स्थानीय देवता मानते हैं। इसी के उपलक्ष्य में कुल्लू दशहरे का आयोजन किया जाता है। कितने दिन तक चलता है दोस्तों ये? सात दिन तक। ठीक है दोस्तों, कहाँ का है ये दशहरा? हिमाचल प्रदेश का। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। सी फोर्टी जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन 9 से 12 अक्टूबर 2019 के दौरान डेनमार्क के कोपेनहेगन में किया जाएगा। दोस्तों ये हो चुका है, लग मतलब सी फोर्टी जलवायु शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ है? डेनमार्क के कोपेनहेगन में। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हाल ही में विश्व आर्थिक फोरम का द्वारा विश्व सूचकांक 2019 जारी किया गया। इस सूचकांक में कुल 141 देशों को सम्मिलित किया गया, जिसमें से भारत का अड़सठवां स्थान रहा। W E F world economic forum, विश्व आर्थिक फोरम, इसका सूचकांक जारी किया गया। कुल कितने देशों को इसमें शामिल किया गया था? 141 देशों को, जिसमें भारत का कौन सा स्थान था? अड़सठवां, सिक्सटी एटवां स्थान था इसमें। अब पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर कौन-कौन से देश रहे? तो पहले स्थान पर रहा था सिंगापुर, दूसरे पर अमेरिका और तीसरे पर हांगकांग। ठीक है दोस्तों, ये फैक्ट आपका हो गया। आगे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। उनतालीसवें, थर्टी नाइनवें विश्व कवि सम्मेलन का आयोजन उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में किया गया। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय महिला क्रिकेटर मिताली राज अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20 वर्ष पूरे करने वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। कितने वर्ष पूरे कर लिए इन्होंने? 20 वर्ष पूरे कर लिए हैं। क्या नाम है? मिताली राज।
मिताली राज ने अपने एक दिवसीय करियर की शुरुआत 26 जून 1999 को आयरलैंड के विरुद्ध की थी। इन्होंने अपना पहला ओडीआई मैच किसके खिलाफ खेला था? 1999 में आयरलैंड के खिलाफ खेला था। ठीक है, ओडीआई मतलब वन डे इंटरनेशनल। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध विराट कोहली ने अपने करियर का सातवां दोहरा शतक जड़ दिया। इस प्रकार विराट कोहली टेस्ट मैच में सबसे ज्यादा दोहरे शतक, सात शतक लगाने वाले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। इन्होंने कुल अभी तक कितने लगाए हैं दोहरे शतक? सात। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल ने 10 अक्टूबर को बेंगलुरु में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के मुख्यालय में प्रधानमंत्री नवाचार शिक्षण कार्यक्रम ध्रुव का शुभारंभ किया। क्यों किया गया है दोस्तों? ये प्रतिभाशाली छात्रों को प्रोत्साहित करने के लिए किया गया है। दोस्तों, यूपीपीसीएस 2019 में ये प्रश्न भी इस बार पूछा गया है। कौन सा पूछा गया है? ये प्रश्न पूछा गया था कि प्रतिभाशाली छात्रों के प्रोत्साहन के लिए भारत सरकार ने हाल ही में कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? चार ऑप्शन दे दिए गए थे, तो इसमें ऑप्शंस था ध्रुव। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखना है अपन को कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया था, ध्रुव। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में फोर्ब्स पत्रिका ने फोर्ब्स इंडिया रिच लिस्ट 2019 जारी की। इस सूची के अनुसार रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन मुकेश अंबानी की कुल संपत्ति 51.4 अरब डॉलर है, इक्यावन पॉइंट चार अरब डॉलर। इस सूची के अनुसार वर्तमान में मुकेश अंबानी भारत के सबसे धनी व्यक्ति बन चुके हैं। वे पिछले 12 वर्षों से इस सूची में पहले स्थान पर बने हुए हैं। इस सूची में गौतम अडानी दूसरे व हिंदुजा बंधु तीसरे स्थान पर हैं। ये गौतम अडानी गुजरात से ताल्लुकात रखते हैं। इनका नाम अक्सर आपने सुना होगा मोदी जी के कैंपेन में। अब अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। भारत की स्टार मुक्केबाज मैरी कॉम ने विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता। इस पदक के साथ मैरी कॉम विश्व बल्लेबाजी चैंपियनशिप मतलब विश्व मुक्केबाजी चैंपियंस में सर्वाधिक पदक जीतने वाली मुक्केबाज बन गई हैं। ज्ञातव्य है कि मैरी कॉम छह बार की विश्व चैंपियन हैं। अब दोस्तों प्रश्न यहां से क्या बनता है, मैरी कॉम का संबंध किस खेल से है? तो आपको ऑप्शन दिए जाएंगे कबड्डी, खो खो, बैडमिंटन और मुक्केबाजी। तो दोस्तों आपको क्या लगाना है? मुक्केबाजी। अब दूसरा प्रश्न यहां से क्या बनता है, कि मैरी कॉम ने अभी तक कितने बार विश्व चैंपियन बनी है? तो कितनी बार दोस्तों विश्व चैंपियन बनी है ये? टोटल छह बार। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। भारत के लक्ष्य सेन ने डच ओपन का खिताब अपने नाम किया। फाइनल मैच में उन्होंने जापान के युसुके ओनोदेश को पराजित किया। ठीक है, डच ओपन का खिताब किसने जीत लिया है? भारत के लक्ष्य सेन ने। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार हाल ही में अमेरिका के सिएटल में शुरू हुआ, जो 28 अक्टूबर 2019 को समाप्त हो चुका है। कहां पर संयुक्त अभ्यास हुआ था ये? अमेरिका के सिएटल में। किस किस के बीच में? भारत और अमेरिका के बीच में। युद्ध अभ्यास का नाम क्या है? वज्र प्रहार। दोस्तों अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। संस्कृति मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का आयोजन मध्य प्रदेश के जबलपुर में किया जा रहा है। इसका शुभारंभ 14 अक्टूबर 2019 को हुआ। यह कार्यक्रम एक भारत श्रेष्ठ भारत का हिस्सा है, जो कि 21 अक्टूबर 2019 तक चला। इस महोत्सव की शुरुआत 2015 में हुई थी। अब दोस्तों यहां से कौन-कौन से प्रश्न बनते हैं? संस्कृति मंत्रालय का द्वारा संस्कृति महोत्सव का आयोजन अभी हाल ही में कहां पर संपन्न हुआ? तो ये दोस्तों इसे मध्य प्रदेश को सौभाग्य मिला है इसको कराने का, और जबलपुर में आयोजित किया गया है ये। ठीक है, अब संस्कृति महोत्सव की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों 2015 में शुरुआत हुई थी इसकी। ठीक है, इस उत्सव में भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत की प्रदर्शित किया जाता है। अब दोस्तों अगले पॉइंट की तरफ बढ़ लेते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू को कोमोरोस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान the Order of the Green Crescent से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह सम्मान कोमोरोस के राष्ट्रपति अजली असुमनी द्वारा प्रदान किया गया है। कोमोरोस के राष्ट्रपति कौन है? अजली असुमनी। अब दोस्तों यहां से एक पॉइंट और है, इस पुरस्कार को प्राप्त करने वाले ये पहले भारतीय बन चुके हैं। ठीक है, उपराष्ट्रपति कौन है दोस्तों? एम वेंकैया नायडू। अरुण खेतपाल का जन्म 14 अक्टूबर 1950 को पुणे में हुआ था। वे भारतीय सेना के अधिकारी थे और उन्हें मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया।
परमवीर चक्र भारत का सबसे बड़ा वीरता सम्मान है। यह परमवीर चक्र के सबसे युवा विजेता बन गए हैं। कौन बने हैं? अरुण खेत्रपाल। ठीक है, किसके? परमवीर चक्र के सबसे युवा विजेता। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। 2019 डेनमार्क ओपन बैडमिंटन प्रतियोगिता का आयोजन 15 से 20 अक्टूबर 2019 के दौरान किया गया, जिसमें विजेताओं की सूची इस प्रकार है। पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीता था जापान के केंटो मोमाता ने और महिला एकल वर्ग का खिताब जीता था जापान की नोजामी ओकुहारा ने। नो, नोजामी एक ओकुहारा आपने 2018 और 2019 में चर्चा में बहुत रही हैं। दोस्तों, इनसे प्रश्न बनने की बहुत ज़्यादा उम्मीद की जा रही है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अफसर पंकज कुमार को भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। दोस्तों, जानते हो यूआईडीएआई क्या होता है? ये होता है आपका आधार कार्ड। ठीक है दोस्तों, वर्तमान में पंकज कुमार केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स व सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव के रूप में कार्यरत हैं। यूआईडीएआई आधार की स्थापना 2009 में की गई थी। नंदन नीलकणी इसके प्रमुख बनाए गए हैं, पहले प्रमुख, ठीक है, बनाए गए थे। इसके पहले प्रमुख कौन थे? नंदन नीलकणी। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। दीपिका पादुकोण और पीवी सिंधु को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की नई पहल भारत की लक्ष्मी पहल के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। किस किस को बनाया गया है दोस्तों? दीपिका पादुकोण और पीवी सिंधु को। किस स्कीम के लिए? भारत की लक्ष्मी पहल के लिए संयुक्त रूप से। दोस्तों, ये प्रश्न पूछा जा सकता है इस बार एग्जाम में। अब भारत की लक्ष्मी पहल के बारे में जान लेते हैं। यह प्रधानमंत्री मोदी की पहल है। इसका उद्देश्य देश भर में महिलाओं द्वारा किए गए सराहनीय कार्य को दिवाली के उत्सव पर देश के सामने लाना है। ठीक है दोस्तों, अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जापान के सम्राट नारुहितो के राज्याभिषेक समारोह में शामिल हुए। वे जापान के 126वें सम्राट बन गए हैं। कौन बने हैं जापान के 126वें सम्राट? सम्राट नारुहितो। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। सिंधु सुदर्शन नामक अभ्यास का आयोजन 26 नवंबर से 4 दिसंबर 2019 के बीच राजस्थान के मरुस्थल में किया गया। इस अभ्यास में भारतीय थल सेना तथा भारतीय वायुसेना के बीच तालमेल का प्रदर्शन किया जाएगा। दोस्तों, ये अभ्यास हो चुका है, ठीक है। और ये दोस्तों कहाँ पर हुआ है अभ्यास? राजस्थान के मरुस्थल में। नाम क्या है? सिंधु सुदर्शन। इसमें भारतीय वायुसेना और भारतीय थल सेना दोनों ने संयुक्त रूप से अभ्यास का हिस्सा लिया।
जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक को अब गोवा का राज्यपाल बनाया गया है। कहाँ का राज्यपाल बनाया गया है? गोवा का। वहीं पूर्व आईएएस अफसर गिरीश चंद्र मुर्मू को जम्मू कश्मीर का प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया गया है। किसे किया गया है? किसे किया गया दोस्तों? गिरीश चंद्र मुर्मू को जम्मू कश्मीर का। एवं राधा कृष्ण माथुर को लद्दाख का लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया गया है। ठीक है दोस्तों, किसे किया गया है? राधा कृष्ण माथुर को लद्दाख का लेफ्टिनेंट गवर्नर। कर्नाटक ने विजय हजारे ट्रॉफी 2019 के फाइनल में तमिलनाडु को हराकर खिताब जीत लिया है। ज्ञातव्य है कि विजय हजारे ट्रॉफी भारत में एक घरेलू एक दिवसीय क्रिकेट प्रतियोगिता है, जिसकी शुरुआत 2002-2003 में हुई थी। अब दोस्तों अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने मंगलवार को वीडियो लिंक के जरिए, एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में दोस्तों बटन, रिमोट से बटन दबाकर एक किसी भी, चाहे वो कोई सेमिनार हो चाहे वो परियोजना हो, उसका शुभारंभ किया जा सकता है। उसको वीडियो लिंक के जरिए संयुक्त रूप से भारत नेपाल मोतिहारी से आमलेखगंज पाइपलाइन का उद्घाटन किया। यह दक्षिण एशिया की पहली क्रॉस बॉर्डर पेट्रोलियम पाइपलाइन है। दोस्तों यूपीपीसीएस 2019 में तीसरा करंट का प्रश्न ये पूछा गया था कि मोतिहारी संयुक्त रूप से भारत और नेपाल के बीच में हाल ही में एक पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया, वो कहां से कहां तक फैली हुई है? तो ऑप्शन दिया था मोतिहारी से आमलेखगंज तक। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये हो गया आपका अक्टूबर 2019 का करंट अफेयर्स। यहाँ पर आपको व्हाट्सएप और टेलीग्राम के नंबर दिए जा रहे हैं, यहाँ पर आप मैसेज कर सकते हो, आपके कोई डाउट्स हैं या आपके कोई सुझाव हैं तो हमें ज़रूर बताएं। और दोस्तों पढ़ते रहिए, इसी के साथ हम लोग जल्दी जल्दी वीडियो लेके आ रहे हैं जिससे कि आपका कंटेंट अधिक से अधिक उपलब्ध कराया जा सके। जल्दी अन्य वीडियो लेकर मैं आऊँगा, प्रतीक सर भी आएंगे आपके। दोस्तों इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।